So hi guys, this is Raj and you are watching Free Tech. दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने Realme 7 को अपडेट करना या Realme UI 3.0 में, तो यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा यार इस वीडियो को आप लोग देख लीजिए पूरा, उसके बाद ही आप लोग सोचना कि आप अपडेट करना चाहते हैं कि नहीं Realme UI 3.0 में अपने Realme 7 को। उससे पहले दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर मैं आपको देना चाहूँगा। यहाँ पे मैं यार विरोध में नहीं हूँ Realme UI 3.0 का, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो अभी फ़िलहाल एक ट्रायल वर्जन प्रोवाइड किया जा रहा है, जी हाँ दोस्तों इसके अंदर काफ़ी सारे बग्स आपको देखने को मिलता है, जो कि आज के इस वीडियो में बेसिकली डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एक बार से आप लोग लाइक जरूर करना, चैनल पर अगर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो F.01 वाला अपडेट है, तो बहुत ही जल्द आपको F.02 का अपडेट मिलेगा जिन लोगों ने अपडेट करके रखा है अपने Realme 7 को F.01 में। तो यहाँ पे दोस्तों एक बार से मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने Realme 7 को बहुत दिन पहले यहाँ पे ट्रायल वर्जन में Realme UI 3.0 के अंदर दोस्तों यहाँ पे अपडेट करके रखा है। एंड गाइस यहाँ पे मैं जो बेसिकली प्रॉब्लम फेस किया हूँ उसको लेकर सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊँ यार जो बैटरी ड्रेनिंग इशू, तो यहाँ पे अगर आप लोग इसके अंदर गेम वगैरह प्ले करते हैं तो गाइस यहाँ पे मैंने बहुत बार यहाँ पे गेम इसके अंदर प्ले किया हूँ मैं, जो कि आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ पे क्या है कि यार रनिंग कंडीशन में दोस्तों यहाँ पे डिवाइस को यूज़ करते हैं तो उतना ज़्यादा जो कि आपको बैटरी का तो इशू देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ पे है मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप लोग रात में सोएंगे अपने डिवाइस को यहाँ पे रख कर, तो यहाँ पे मान लीजिए अगर आपके डिवाइस में 60% बैटरी है रात में सोने से पहले, एंड अगर आप लोग सुबह उठ के देखेंगे कि भाई इसमें 30% या फिर 35% होके रखा है, आई I mean mean दोस्तों यहाँ पे विदाउट यूजिंग कैसे यहाँ पे बैटरी ड्रेन हो रहा है, तो ये दोस्तों यहाँ पे एक बड़ी समस्या है। स्टैंड बाय सिचुएशन में भी दोस्तों यहाँ पे बैटरी ड्रेनिंग आपको देखने को मिलेगा इस वाले अपडेट को करने के बाद। मे बी यार F.02 के अंदर ये वाला प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स कर दिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों हम लोगों ने काफ़ी सारे ऐसे रियलमी डिवाइसेस में देखा था, जैसे यहाँ पे ट्रायल वर्जन का अपडेट मिला था देन हमें ये सेम बैटरी ड्रेनिंग का इशू देखने को मिला था। तो ये अगर आपको इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं लग रहा है तो आप लोग बेशक कर सकते हैं अपने डिवाइस को अपडेट। ये जो ट्रायल वर्जन आपको एक प्रोवाइड किया गया है Realme UI 3.0 का आपके Realme 7 के लिए। तो अभी दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मेरा जो रूम का टेम्परेचर है वो 37.3 एंड यहाँ पे जो डिवाइस का टेम्परेचर है वो 39.9 डिग्री। ओके, तो अभी दोस्तों हम लोग कुछ गेम वगैरह प्ले करेंगे Realme 7 में। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका जो बेसिकली अभी फ़िलहाल टाइम बारह बजकर चार मिनट हो रहा है। एंड यहाँ पे जो डिवाइस के अंदर बैटरी अभी फ़िलहाल है 77%। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग बेसिकली टेस्ट करेंगे कि बैटरी बेसिकली कितना परसेंट ड्रेन होता है। एंड यहाँ पे जो हम लोग दस पंद्रह मिनट गेम को प्ले करेंगे। ओके, एंड यहाँ पे अभी फ़िलहाल मैं आपको एक बार से सेटिंग्स में दिखा देता हूँ, जो ग्राफिक्स सेटिंग्स क्या कुछ आपको मिलता है, एच डी एंड हाई में कर सकते हैं मैक्सिमम, लेकिन दोस्तों यहाँ पे हम लोग प्ले करेंगे स्मूथ एंड अल्ट्रा में। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों स्मूथ एंड अल्ट्रा के अंदर मैंने पहले भी गेमिंग कर रखा है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या है कि यार स्मूथ एंड अल्ट्रा के अंदर आपको बहुत ही एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है आफ्टर दिस अपडेट. ओके, क्योंकि दोस्तों अभी फ़िलहाल मैंने इसके अंदर दस पंद्रह मिनट ऐसे कुछ गेमिंग किया हूँ एंड यहाँ पे दोस्तों मुझे काफ़ी एक सही परफॉर्मेंस देखने को मिला है Realme 7 में। ओके, अभी दोस्तों मैं इसका बेसिकली एफ पी एस मीटर भी ऑन कर दिया, तो आप लोग देख सकते हैं मैक्सिमम जो कि आपको यार 41 एफ पी एस तक देखने को मिलता है स्मूथ एंड अल्ट्रा के अंदर। ओके, बाकी दोस्तों ऐसे मुझे कोई भी लेगिंग का इशू देखने को तो नहीं मिला है आफ्टर this update. पहले जैसे यहाँ पे वर्क करता था उससे थोड़ा सा बेटर जो कि आपको देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा आप लोग जस्ट सिंपली वेट कर सकते हैं स्टेबल अपडेट का। स्टेबल अपडेट के बाद मुझे लगता है गेमिंग में आपको और भी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो कि अभी फ़िलहाल मुझे काफ़ी सही एक परफॉर्मेंस देखने को मिला है आफ्टर this update. मैं अगर होनेस्ट बात आपको बताऊँ realme 7 में। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों अभी फ़िलहाल हमारा डिफीट हो चुका है यार इस वाले गेम के अंदर। लेकिन मैं आपको बता दूं मैं ठीक ठाक गेमिंग कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरा कंसंट्रेट था यार इस वीडियो को बनाने के लिए, I mean दोस्तों यहाँ पे शूट करने के लिए, इसीलिए मैं इतना बढ़िया से ये वाला गेम को प्ले नहीं कर पाया। हालांकि दोस्तों यहाँ पे अभी फ़िलहाल आप लोग देख सकते हैं बेसिकली 74% बैटरी है यहाँ पे दोस्तों, और 10 मिनट के गेमिंग के अंदर 74% यानी कि दोस्तों यहाँ पे ऑलमोस्ट 3% का ही बैटरी ड्रेनिंग हमें देखने को मिला। एंड गाइस यहाँ पे टेम्परेचर की अगर बात करें तो 41.9 डिग्री जो कि दोस्तों यहाँ पे नॉर्मल आपको देखने को मिलता है 10 मिनट गेमिंग करने के बाद इसके अंदर। तो ये दोस्तों यहाँ पे जो आपको एक ट्रायल वर्जन का अपडेट मिला है आपके realme 7 में, ओके F.01। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है कि क्या कुछ आपको नया फीचर दिया गया है इस वाले अपडेट को करने के बाद। उस वीडियो को देख सकते हैं अभी से, जो कि आई बटन में आप लोगों को आ गया होगा कि क्या कुछ नया फीचर दिया गया है realme 7 में आफ्टर this update. Okay, तो इस अपडेट में दोस्तों ऐसा कोई खास आपको बहुत ही ऐसा फीचर्स नहीं मिलता है जो आप लोगों को जस्ट करना मतलब करना ही है इस अपडेट को। सो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बोलूँगा आप लोग जस्ट कुछ दिनों के लिए वेट कीजिए। बहुत ही जल्द दोस्तों यहाँ पे सभी रियलमी डिवाइस के लिए बेसिकली एक स्टेबल अपडेट प्रोवाइड किया जाएगा। देन आप लोग अपने डिवाइस को यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। आई मीन दोस्तों यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ स्टेबल अपडेट आने के बाद ही आप लोग अपने डिवाइस को अपडेट करें, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी सारे बग्स देखने को मिलेगा जो कि यार नॉर्मल चीज़ है, क्योंकि दोस्तों ये जो कि अभी भी फिलहाल ट्रायल वर्जन के अंदर ही चल रहा है। सो यहाँ पे ट्रायल वर्जन में कुछ कुछ बग्स रहता है। सो अगर आप ज़्यादा ही कॉन्शियस है तो आप लोग इस अपडेट को मत कीजिए, आप लोग सिंपली वेट कर सकते हैं। मे बी 1 मंथ के अंदर आपको एक स्टेबल वर्जन देखने को मिलेगा आपके realme 7 में। यहाँ पे दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक करना, और दोस्तों अगर आपको कुछ ज़्यादा फीचर के बारे में जानकारी चाहिए तो जाकर आप लोग उस वाले वीडियो को देख सकते हैं। तो यार मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय एंड एज यूजुअल जय हिंद।